नोएडा के सेक्टर सत्रह में राधेकृष्णा अपार्टमेंट में बिल्डर की फर्जीवाड़ा सामने आया है। फ्लैट वालों का कहना है कि बिजली का बिल, साफ सफाई का चार्ज और जो भी चार्ज होते हैं हम देते हैं, लेकिन बिल्डर फ्लैट के लोगों से सारे चार्ज तो वसूल लेता है, लेकिन ना तो बिजली का बिल जमा होता है, ना ही वहां की साफ सफाई होती है, ना ही वहां गेट पर गार्ड की सुविधा कराई गई है। वीडियो में साफ दिख रहा है कि गंदगी और पानी चारों तरफ फैला हुआ है। वहां पर रहने वालों का कहना है कि इस गंदगी की वजह से आए दिन लोग बीमार होते रहते हैं। दो किलो वाट के मीटर से अड़तालीस फ्लैट की लाइट सप्लाई हो रही है। इसमें केस्को द्वारा भी कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। फ्लैट में रहने वाले लोग जब थाने में इन सब बातों की शिकायत दर्ज कराने गए तो थाने में उल्टा गलत व्यवहार करके भगा दिया गया। बिल्डर मानव भाटी आए दिन वसूली और गलत व्यवहार करता रहता है। उसको शासन प्रशासन का कोई डर नहीं है। लोगों ने फ्लैट की रजिस्ट्री करा रखी है, लेकिन अभी तक पैनल भी नहीं लगा, जिससे दुर्घटना की आशंका बनी रहती है। सवाल यह उठता है कि शासन प्रशासन राधेकृष्ण अपार्टमेंट में बड़ी दुर्घटना का इंतजार कर रहा है या बिना गेट गार्ड के चल रहे इस अपार्टमेंट में बड़ी वारदात का इंतजार हो रहा है। शासन प्रशासन इन वारदातों के होने से पहले नींद से क्यों नहीं उठ सकता? अगर समय रहते बिल्डर मानव भाटी पर कठोर कदम नहीं उठाए गए तो राधा कृष्णा बड़ी दुर्घटना की ओर जा रहा है। वहां के लोग बहुत चिंतित हैं और उनका कहना है कि कोई भी सहायता नहीं कर रहा है, जिससे बिल्डर मानव भाटी बेखौफ होकर फर्जीवाड़े का काम कर रहा है। Bureau report, I P N.
Preeti Singh है। हमने दो हज़ार सत्रह में जो बिल्डर मानव भाटी करके है उससे हमने मकान लिया, मतलब फ्लैट लिया था, जिस जो ज़मीन थी धर्म सिंह यादव जी की है। दो हज़ार सत्रह में हमने रजिस्ट्री करा ली। सारा पैसा देने के बाद इन्होंने बोला कि हम तुम्हें सितंबर में हम पोजीशन दे देंगे। सितंबर से दूसरा फरवरी आ गया, तब तक कोई पोजीशन नहीं दिया इसने। फिर हम लोग दो साल तक किराया भरते रहे दस दस हज़ार रुपये, और सारा पैसा रजिस्ट्री में हमने इन लोग को दे दिया। हम लोग की माली हालत इतनी ख़राब हो गई कि हम फिर मजबूरी में इसी बिल्डिंग में रहने लगे आके, जहाँ कोई सुविधा नहीं थी, ना लाइट ना पानी। फिर रोज़ जैसे तैसे कर करा के पानी और बिजली आने लगी, लेकिन इन्होंने मीटर नहीं चेंज कराया। दो किलो वाट का मीटर लगाया है, जिसमें हम सबके अड़तालीस फ्लैट हैं, और हर महीने ये लोग अपने उससे ना प्रॉपर गार्ड रखे हैं, और ना ही कोई मेंटेनेंस हमें देते हैं। और हर महीने हमसे ही मेंटेनेंस के नाम से, कभी बिजली बिल के नाम से हर महीने पैसे लेते हैं। और कहीं ये अपना अपना आदमी रख देते हैं, वो हम लोग को उससे पैसे लेके भाग जाता है। फिर ये कहते हैं दोबारा पैसे लेने आ जाते हैं और ये कहते हैं वो तो चला गया। और इसी तरह से ये हमसे हर महीने हम सभी से पैसे ले रहे हैं, मेंटेनेंस के नाम से, बिजली बिल के नाम से। और इन्होंने फरवरी से लेके जुलाई तक बिल नहीं भरा। और अभी तीन दिन पहले हम लोग के यहाँ लाइट कट गई, उसकी वजह से ना पानी है और ना लाइट है। हम लोग इतना परेशान हैं, जो तीन दिन से जिसको बिजली और पानी ना मिले शहर में तो क्या हालत होगी। और उस दिन भी हम लोगों से सारा पैसा, फिर भी इन्होंने लाइट सही नहीं करवाई। हम लोगों से छत्तीस हज़ार का कलेक्शन फिर लिया इन्होंने और फिर भी इन्होंने लाइट नहीं करवाई। गिरी गिरी राजेश कुमार गिरी है जिनको इन्होंने रख रखा है, वही हम लोगों से पैसे लेने आता है। मानव भाटी ने उसको अपॉइंट कर रखा है, वो हम लोगों से हर महीने पैसे लेके आता। वो बोला हम लोगों से छः बजे कि हम चीफ के यहाँ बैठे हुए हैं, लाइट चालू हो जाएगी मैडम। और फिर वो मीडिया वाला एक बंदा रहता है नीचे, मानव भाटी रख रखा है कपिल करके, उस कपिल बोले हम मीडिया को लेकर आए हैं और आपकी बिजली चालू हो जाएगी। फिर इसके बाद आठ बजे जब फ़ोन कर रहे हैं तो राजेश कुमार गिरी का फ़ोन स्विच ऑफ। अब हम लोग इतना भड़बड़ा रहे हैं, बच्चे सारे रो रहे हैं गर्मी की वजह से। फिर हमने मानव को फ़ोन किया, मानव ने बोला कि कपिल देख रहा है, राजेश गिरी से कोई मतलब नहीं है, आप कपिल से बात करो, वो करवाएगा लाइट सही। फिर जब कपिल के पास गए, देखा वहाँ ताला लगा हुआ, कोई भी नहीं है। आठ बज रहा था, हम लोग इतने भड़बड़ाए। फिर रात को नौ बज गया, जब सबने इकट्ठा होकर मानव को फ़ोन किया, मानव आया और इसने कुछ भी नहीं किया। इसके बाद वो कपिल जो था, सब सब लोग बहुत परेशान थे, सबने रिक्वेस्ट किया तो जो कपिल लड़का था उसने बोला पाँच पाँच सौ रुपये लगेंगे, हम लाइट सही करा देंगे, सबको देने पड़ेंगे। और सबने मजबूरी में दिए भी, क्योंकि उस दिन बहुत गर्मी थी। और पाँच पाँच सौ रुपये लेके उसने लाइट रात को जुड़वा दी और सवेरे छः ही बजे पाँच बजे फिर कटवा दी। और तब से आज तेरह तारीख हो गई है, लाइट नहीं, लाइट का बिल नहीं जमा किया है और इतनी ज़्यादा परेशानी है। और अभी भी ये हम लोगों से और पैसे की मांग कर रहा है, किसी से कहता है पंद्रह सौ दो, किसी से कहता है अठारह सौ दो, किसी से कहता है हज़ार रुपये दो। पर इसका परमानेंट सोल्यूशन कोई नहीं देखता है। और पुलिस वाले भी ऐसे हैं, हम लोग की एफ I R नहीं लिखते हैं। हम हॉस्पिटल में उस दिन सब दस बजे से साढ़े तीन बज गया, उससे कहा गया कि भाई लाइट का क्या होगा, उसने बोला देखता हूँ करता हूँ। तो उससे कहा कि कैसे करते हो, पाँच बज रहा तो अभी भी अगर नहीं पैसे जमा करोगे तो लाइट नहीं आएगी। वो बदतमीजी करने लगा और हमसे ही नहीं सबसे करने लगा। हम हार्ट पेशेंट थे इसलिए हम हमारी तबीयत ख़राब हो गई और हम हॉस्पिटल में आ गए। हम तो बेहोश थे, हमें नहीं पता है। बिल्डिंग के लोगों ने हॉस्पिटल में हमें एडमिट कराया। उस मानव भाटी का कहीं अता पता नहीं था।
और इसके बाद जब ये लोग सब लोग इकट्ठा होके, मेरी बेटी और हम माँ बेटी दोनों अकेले रहते हैं, मेरी बेटी और सब लोग बिल्डिंग के लोग पुलिस थाने गए, इकहत्तर सेक्टर में जो पड़ता है, किसी ने भी वहाँ रिपोर्ट नहीं लिखी, ना एफ I R की। और ये और दुनिया डांट के उल्टा सीधा डांट डूट के कि तुम पैसे क्यों देते थे, ये है वो है, ये एप्लीकेशन लाओ, ये कागज़ लाओ, ये कह के वहाँ से भगा दिया। और आज भी हम लोग इतने परेशान हैं, यहाँ हम हॉस्पिटल में पड़े हुए हैं, बिल्डिंग में कोई भी नहीं है। आज भी वो राजेश कुमार गिरी है, उसने ग्रुप में एक मैसेज डाला है कि इतना पेंडिंग है, इतना पेंडिंग है, इतना पेंडिंग है, पर आज भी बिजली का बिल जमा नहीं किया है। हम आपसे निवेदन करते हैं कि जो कोई हमारी सब लोग हेल्प करो और मीडिया तक, मीडिया हमारी हेल्प करे। मीडिया से हमारा एक निवेदन है कि वो किसी तरह करके हमें सरकार से सहयोग दिलाए, जैसे कि इन लोगों ने जो हम सबका पैसा खा के बैठे हुए हैं, ना हमारे में बिल्डिंग में बिजली का काम करवा रहे हैं, ना लिफ्ट लगवा रहे हैं, हम सब इतने परेशान हैं। जो भी न्याय उचित हो वो कार्रवाई करें, क्योंकि अब हमें ना पुलिस से कोई उम्मीद है ना किसी से। एक मीडिया ही ऐसी है जो शायद हमारी हेल्प करे और हमें हम सबको न्याय दिला सके, क्योंकि बिजली और पानी के बगैर कोई नहीं रह सकता है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
मेरा नाम बलराम चौधरी है। जब मैं सेक्टर सत्तर राधे कृष्णा अपार्टमेंट के नाम से जो अपार्टमेंट जो देखने आया था, तो उस टाइम जो ऑफिस में मानव भाटी और उनके पिता ऑफिस में मिला था। उनसे मैंने फ्लैट लेने की बातचीत करी। उन्होंने जो मतलब जो कैटलॉग भी दिखाया, कैटलॉग में कई मतलब जो नियम वगैरह जो शर्तें वगैरह जो लिखा हुआ है, उसके साथ साथ उन्होंने बरबरी भी बताया था कि आपको दो हज़ार सत्रह लास्ट तक हम पोजीशन दे देंगे, ट्रांसफार्मर लगा के देंगे, लिफ्ट लगा के देंगे, जो आगे वाले सामने वाले जो रोड है वो रोड को भी हम मतलब पक्की बना करके देंगे। उसके साथ साथ कैमरा, इंटरकॉम सिस्टम, गार्ड, सारे सुविधा जो मतलब जो उन्होंने कहा था। तो इसको देखते हुए हमें भी पसंद आया, उनके बातों से भी पसंद आया और जो और जो फ्लैट भी पसंद आया। इसलिए हमने छब्बीस छब्बीस अप्रैल दो हज़ार सत्रह को बुक कराया, फ्लैट बुक कराया था। जब मानव भाटी जी ने बोला कि जो बिल्डर जो है उन्होंने बोला, उसके बाद को मुझे पसंद आया, फिर मैंने बुक करा लिया। बुक कराने के बाद सत दो हज़ार सत्रह जो लास्ट में जो जो पोजीशन दूंगा नहीं, परंतु उन्होंने दे नहीं दे पाया। जब हम किराए में रहते रहे, दस दस हज़ार रुपये का जो किराया देता रहा, लेकिन फिर भी उनका जो पैसा का दबाव आता रहता था, पैसा हम देते दिए जाते थे। लेकिन चौबीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को जब मैं पूजा कराने के लिए एक हफ्ता पहले मानव भाटी को मैंने बोला था कि मैं चौबीस मार्च को पूजा कराऊंगा घर में और मुझे पोजीशन दे दीजिए।
तो उन्होंने बोला था ठीक है पोजीशन दे दूंगा कह के बोला था। लेकिन जब मैं चौबीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को जब मैं आया, सारे सारे सामान लेकर के अपने जो रिश्तेदार हैं उनको सारे को लेके आया, तो फ्लैट में ताला लगा हुआ था। तो मैंने गार्ड से बोला कि भाई ताला क्यों लगाया, तो बोला कि हमें जो है भाटी जी ने बोला है इसीलिए मैंने लगा दिया। तो फिर मैंने भाटी जी को फ़ोन किया, फ़ोन करने के बाद उन्होंने गार्ड के द्वारा ताला खुलवा दिया। खोलने के बाद फिर हम लोगों ने जो जो भी अपना जो पूजा की सामग्री लाए थे पूजा वूजा किया। परंतु उनका ये इरादा था कि उनको पूजा कराने के बाद वे चले जाए, यहाँ पे कोई सामान ना रखे, इनको पोजीशन देने के पक्ष में नहीं था। जबकि मेरा पच्चीस लाख में से दो लाख ओनली बचा हुआ था पेमेंट देने के लिए। तो मैंने यही कहा था कि जब रजिस्ट्री होगा उस टाइम हम आपको पेमेंट कर देंगे दो लाख रुपये बचा हुआ रकम। लेकिन उसमें भी वो दबाव देता था। लेकिन जिस किसी तरह से फिर मैंने पोजीशन ले लिया। उस दिन उस पोजीशन लेने के बाद में रहते गए रहते गए उनतीस मई दो हज़ार उन्नीस को जो मेरा रजिस्ट्री हो गया। रजिस्ट्री होने के दिन भी काफ़ी हमारे आपस में तनाव हुआ। जब तक आप पूरा दो लाख रुपए यहीं पेमेंट कीजिए उसके बाद में आपको फाइल आगे जाएगा ऊपर जाएगा कह के उन्होंने कहा। लेकिन फिर भी चलो मैंने किसी तरह से रजिस्ट्री तो हो गया। फिर मैं रह, रहने लग गया, रहते रहे। परंतु आज के डेट तक नहीं ट्रांसफार्मर लगा है, ना ही लिफ्ट लगा है, ना ही रोड बना है, ना ही बिल्डिंग फिनिशिंग हुआ है। सारे काम जो के तू पड़ा हुआ है, सिर्फ हमें रहने लायक है। और जिस पीरियड में जो मतलब जो बिल्डिंग बना था उस टाइम जो है जो इन्होंने जो कमर्शियल जो मीटर मीटर लगाया था दो किलो वाट का, उसी मीटर के माध्यम से आज तक जो है चल रहा है। जबकि इस फ्लैट में अड़तालीस फ्लैट है, उसमें से कम से कम बीस पच्चीस फ्लैट में जो बंदा रह रहा है, आदमी रह रहा है, तो उसमें जाहिर सी बात है लोड तो होगा ही होगा। उसके बाद में भी हम लोग पैसे दे, दे देते थे, जो भी हमारे जो सौ सौ मीटर लगा दिया उसके माध्यम से हम लोग पैसे दिए जाते थे। मीटर का जो भी बनता था उनका, जो उन्होंने जो कमिटमेंट कर रखा था वही बात पैसा हम दे रहे थे। लेकिन एक फरवरी दो हज़ार बीस से लेकर के इकतीस जुलाई दो हज़ार बीस तक का इन्होंने लाइट का जो जो पैसा, जो बिजली का जो पैसा जमा नहीं किया था। तो ग्यारह तारीख को जो है लाइट कट गया। लाइट कटने के बाद में फिर हम लोगों ने बारह तारीख उनको बुलाया, बिल्डर को बुलाया, इनका मुंशी जो राजेश गिरी नाम है उनको जो देखने देखभाल करने दिया था वो भी आया। उसके बाद में हम लोगों ने काफ़ी मीटिंग हुआ, मीटिंग होते होते काफ़ी तो ये तनाव पहुंच गया कि हम पैसा नहीं देंगे, आप लोग पैसा दीजिए। तो हम लोगों ने पैसा दे दिया था, हमसे कहाँ से हम पैसे देंगे उनको।
तो किसी तरह से मतलब जो है उन्होंने रात को क्या कहते हैं, उसके बाद में जो हमारी जो ये फैसला हुआ कि अभी फिलहाल जो भी पैसा हम जमा करेंगे, तो उन्होंने जैसे भी तैसे करा। परंतु उसी दौरान जो है जो लेडीज़ वगैरह कुछ पाँच सात जो लेडीज़ था उनकी आपस में जो बिल्डर जो मानव राजपूत है भाटी जो है उनके साथ जो मतलब जो कहा सुनी हो गई। दो सौ छः फ्लैट नंबर है, मैडम का नाम जो है प्रीति सिंह। और वहाँ पे बाताबाती होने के बावजूद जो उसमें क्या हुआ, धक्का मुक्की भी हो गया। उसमें जो उन्होंने क्या हुआ कि एक लेडीज जो है प्रीति सिंह जो वो बेहोश हो गई। बेहोश होने के बाद में सभी तनाव में आ गया। फिर वो बिल्डर ने जो मानव भाटी है उन्होंने उस उठा करके तो एस आर हॉस्पिटल में भर्ती करवा दिया। उसके बाद में नहीं आज तक वो देखने आया है, ना ही उसको मतलब जो कोई क्या कहते हैं फ़ोन रिसीव कर रहा है। तो इस तरह की घटना हुआ है। तो मैं आप लोगों से, आपके जो माध्यम से मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप लोगों को जो जितने भी हमारे प्रशासनिक अधिकारी है, प्रशासन है, उनसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ जो भी राधे कृष्णा अपार्टमेंट सेक्टर सत्तर में जो बनी हो रहे और पूरे संपूर्ण फ्लैट वासियों से मैं ये आपको जो मतलब रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जो भी बचे हुए काम को तरीके बद से बिल्डर को दबाव दे करके ये काम को जो फाइनल करवा दिया जाए। यही कहते हुए अपनी बात को मैं विराम देता हूँ। धन्यवाद।